आप देख रहे हैं नेशन लाइप हर पल आपके साथ जालोन में पुरानी रंजिश को लेकर खेत में हुए विवाद में जम कर लाटी डंडे और गोली चली आपको बता दें कि दो पक्षों में 17 तारिक को फाइरिंग हुई थी उस घटना में करीब आदाधरजन लोग घायल हुए थे मामने की जानकारी पुलिस को दी गई सुसना पाकर घटना सल पर पहुंची पुलिस ने घायलों को जिला अस्पताल पहुंचाया जहां दो लोगों को गंबीर चोटें लगने के कारण उपचार हेतु कानपूर के लिए रैफर कर दिया गया लेकिन उन में से उपचार के दोरान एक लड़के की मौत हो गई थी बता दें कि कुटोर थाना शेत्र के जमालपूर में जमीनी विवात को लेकर दो पक्षों में जम कर फाइरिंग की गई जिसमें तक्रीबन छे लोगों को चोटे आई जिने जिला अस्पताल ले जाया गया जहां दो लोगों को जहासी के लिए भी रैफर किया गया आज पुलिस ने आरोपियों को गिरफतार कर दोशियों को जेल भेज दिया है जमीनी विवात को लेकर आपस में लाई जगरा हो गया था जिसमें एक घायल वक्ति की इलाज के दोरान मेत्य हो गयी थी उस समझ में मुकदमा पंजकित किया जा चुका है पहले से ही उसी में जो वांशी चल लाए थे उनमें दो अव्योक्तों को गिरफतार करके जेल बेजा जा रहा है आगे जा रहे है अगराइक बैदानी करवाए के जा रहे है दोरे सांती है और इतात के तवर पर फोर्स लगाए गया है और पूरी तरह से जहात बती जा रही है ओर तो अगे जो खेस्ट एंढसर के शल्टमाकर को घ alerts के रहेए